जबलपुर के जिला शिक्षा अधिकारी घनश्याम सोनी के विरुद्ध नाराजगी जताते हुए एक अभिभावक हेमंत पटेल अनोखी शिकायत लेकर कलेक्टर कार्यालय पहुँचे, जहाँ हेमंत पटेल ने तख्ती पहने कलेक्टर कार्यालय पहुंचकर शिकायत की कि जबलपुर के जिला शिक्षा अधिकारी घनश्याम सोनी जानबूझकर सीएम हेल्पलाइन की शिकायतों का निराकरण नहीं करते और जॉय सीनियर सेकेंडरी स्कूल को फायदा पहुँचाने के लिए सीएम हेल्पलाइन को बंद कर देते हैं। हेमंत पटेल कलेक्ट्रेट में जन सुनवाई के दौरान पहुँचे थे, जहाँ उन्होंने बताया शहर के जॉय सीनियर सेकेंडरी स्कूल के द्वारा अवैध रूप से फीस बढ़ाने की शिकायत जिला शिक्षा अधिकारी घनश्याम सोनी से की गई थी, जिसमें लोक शिक्षण संचालनालय के हस्तक्षेप के बाद शिकायत की जाँच घनश्याम सोनी के द्वारा कराई गई थी, जिसमें जाँच अधिकारी के द्वारा स्कूल को दोषी पाया गया। उसी संबंध में अनेक शिकायत घनश्याम सोनी को फिर से की गई, लेकिन डीईओ ने स्कूल को व्यक्तिगत फायदा पहुँचाने के लिए शिकायत को बंद कर दिया, जिसके बाद शिकायत जिला शिक्षा समिति के कलेक्टर के समक्ष की गई। अभिभावक ने कलेक्ट्रेट कार्यालय में पहुंचकर निष्पक्ष जाँच की मांग की है। शिकायतकर्ता का कहना है कि यदि शिकायत का निराकरण नहीं किया जाता है तो वह आत्महत्या कर लेंगे।
दो साल में माँ भी दो बार ब्याह जाती है, जानवर भी ब्याह जाता है कई बार। लेकिन हमारे जिला शिक्षा अधिकारी जो हैं, वो कुंभकर्ण की नींद सो रहे हैं। कुंभकर्ण भी छः महीने की नींद सोता था और छः महीने जागता था। मैंने अनेक तरह के शंखनाद किया, लेकिन मेरी आवाज़ कोई सुनने तैयार नहीं, क्योंकि मैं जिनके खिलाफ लड़ाई लड़ रहा हूँ बहुत प्रभावशाली और बहुत अत्यंत धनी लोग हैं। और मैं न्याय की लड़ाई लड़ रहा हूँ। मैं कहता हूँ कोई कितना भी बड़ा धनाढ्य हो, लेकिन वो हिंदुस्तान से बड़ा नहीं हो सकता, हिंदुस्तान के कानून से बड़ा नहीं हो सकता। मैं ये नोटिफिकेशन लेके आया हूँ सुप्रीम कोर्ट का।